दोस्तों, आज मैं इस बोर्ड को रिपेयर कर रहा था। ये बोर्ड हमारे एक सब्सक्राइबर, एक फॉलोअर्स ने भेजा था कुरियर के ज़रिए। हमारे पास कुरियर के ज़रिए बहुत सारे सामान आते रहते हैं repairing के लिए। तो जब मैं इस बोर्ड को रिपेयर कर रहा था तो इसका जो E M M C I C मैंने खोल के इसको प्रोग्राम करने के लिए गया तो देखने को मिला कि इसका E M M C I C ख़राब हो चुका है। जब इसको सॉफ्टवेयर करने के लिए प्रोग्रामर के साथ कनेक्ट करके उसको डिटेक्ट करवा रहा था तो वो डिटेक्ट नहीं हो रहा था। इसका मतलब साफ साफ है कि इसका जो E M M C I C, देखिए ये वाला जो आई सी है ना, ये आई सी बिल्कुल ख़राब हो चुका है। और ये आई सी अगर मार्केट से ख़रीद के इसके अंदर लगाने जाएंगे तो बोर्ड से ज़्यादा कीमत पड़ जाएगा। अगर हमारे पास पुराना रहेगा तो इसको अंदर लगा दूंगा, अगर कस्टमर से बात करूंगा, जिसने भी इस बोर्ड को भेजा है उसको कॉल करके बातचीत करूंगा, उसके बाद लगाऊंगा। लेकिन बात आज ये नहीं करूंगा, आज बात करूंगा Bonding मशीन को लेकर, क्योंकि बहुत सारे हमारे पास ऐसा कॉल्स और आते रहता है, मैसेज भी आते रहता है कि दीप सर आप Bonding मशीन क्यों नहीं ले रहे हो और क्या L C D L E D T V repairing करने के लिए हमारा Bonding मशीन लेना ज़रूरी है। इसी टॉपिक के ऊपर आज बात करेंगे कि मैं Bonding मशीन पर्सनली मैं पसंद क्यों नहीं करता हूँ। बहुत सारे लोगों ने लिया है, काम भी कर रहा है, मुझे पता नहीं कि उन लोगों के द्वारा मशीन लेने के बाद कितना फ़ायदा हुआ है, लेकिन मेरा जो पर्सनल व्यूज़ है Bonding मशीन के ऊपर वो क्या है, चलिए आज जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैं repairing का काम करता हूँ, ठीक है, मैं लगभग छः सात साल से टीवी repairing का काम करता हूँ, उसके साथ साथ और भी बहुत सारे चीज़ repairing का काम भी करता हूँ, बहुत सारे प्रोजेक्ट भी बनाता हूँ। लेकिन जब बात आती है L C D L E D T V panel का, तो कई बार कॉफ ऐसी ख़राब हो जाने के वजह से हमारे पैनल के ऊपर या डिस्प्ले के ऊपर हमारा पिक्चर नहीं बनते हैं, या तो वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली लाइन आ जाती है कॉफ आईसी की वजह से। तो उस चीज़ को ठीक करने के लिए हमें Bonding मशीन की ज़रूरत पड़ता है। अगर एक Bonding मशीन की कीमत की बात करूँ तो लगभग तीन से पाँच लाख रुपए खर्चा आएगा एक मशीन को लेने के लिए। उसके अलावा उस मशीन को रखने के लिए आपको एक डस्ट प्रूफ और एसी वाला रूम तैयार करना पड़ेगा अलग से। और उसके बाद जब आप मशीन को इंस्टॉल कर दोगे किसी जगह पर, रूम पर, आप उसको चलाओ चाहे ना चलाओ, उसके लिए आपको लगभग महीने में तीन से चार हज़ार रुपये देना पड़ेगा, क्योंकि उसके लिए हमें एसी भी चलाना पड़ेगा, चौबीसों घंटा फ्रिज भी चलाना पड़ेगा, जो कॉफ आईसी का टेप वगैरह होता है उस टेप को भी रखना पड़ता है एक सर्टेन टेम्परेचर के अंदर, इसीलिए हमें फ्रिज को भी चौबीसों घंटा ऑन रखना पड़ेगा। इसी चीज़ को देखते हुए मैंने सोचा कि अगर हम एक 32 इंच पैनल को रिपेयर करने के लिए जाएंगे तो हमारा टाइम भी वहाँ पे बर्बाद होगा, नष्ट होगा। कई बार Bonding करने के बाद उसका सक्सेस रेट ज़्यादा नहीं होता है। कई बार हमने देखा है कि हमारे इस दुकान से लगभग पाँच किलोमीटर दूर एक बंदे ने Bonding मशीन लिया है, लेकिन उनसे द्वारा Bonding मशीन ऑपरेट नहीं कर पा रहा है। तो उसमें क्या होगा कि पैसा भी बर्बाद हुआ, आगे उस मशीन को बेचने जाएंगे तो भी उतना ज़्यादा पैसा नहीं मिलेगा उसको जितने में वो खरीदा था। तो ये तो हो गए, उसको काम नहीं आता था, इसलिए उनके पास ऐसा कंडीशन हुआ। लेकिन मान लीजिए कि आपने Bonding मशीन लिया और आपको बहुत ही अच्छे से काम आता है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, फिर भी क्या होता है, हमने देखा है कि Bonding करवाने के बाद पैनल ज़्यादा दिन तक नहीं चलते हैं।
हमने देखा है कि 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, छः महीना चलते हैं, फिर वही के वही प्रॉब्लम आ जाती है। नहीं तो हमारा कॉफ आईसी के अंदर गड़बड़ी आ जाती है, फिर से हमारा वही के वही प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये जो हमने तीन चार चीज़ पॉइंट और जो नोटिस किया हो ना, इसी कारण के वजह से मैं Bonding मशीन नहीं ले रहा हूँ। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो लोग नया नया इस रिपेयरिंग फील्ड में आना चाह रहे हैं, खास करके LCD LED TV field में, तो आप Bonding मशीन से अगर दूर रहोगे उतना ही आप अपने काम पर फोकस कर पाओगे। क्योंकि मान लीजिए आपके पास एक टीवी रिपेयर होने के लिए आया हुआ है जिसके अंदर प्रॉब्लम है, आपको साफ-साफ दिख रहा है कि इसके अंदर कॉफ आईसी की प्रॉब्लम के वजह से आपका पैनल के अंदर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, लेकिन आपके पास Bonding मशीन नहीं है तो आप उस काम को नहीं कर पाओगे। तो आपके मन में एक फील या रिग्रेट होगा, काश हमारे पास Bonding मशीन होता तो इस पैनल को रिपेयर कर पाते। लेकिन जो Bonding मशीन रहने का डिसएडवांटेज यही है ना दोस्तों ना, आपको आप काम करो चाहे ना करो, आपके पास पैसा है चाहे ना नहीं है, तो आपको लगभग हर महीना 5000 Bonding मशीन के ऊपर लगाना ही पड़ेगा। मतलब सारे मटेरियल्स को छोड़ के आपको 5000 बिजली खर्चा, एसी का बिल, मतलब 5000 तो अलग से दे रखना ही पड़ेगा। अगर आपके पास बहुत ही सारे ज़्यादा भर भर के पैनल आते हैं, लगभग मान लीजिए कि दिन में 10-12 पैनल्स आते हैं आपके पास, तो आप Bonding मशीन के लिए सोच सकते हो। मैं लेने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, आप सोच सकते हो। क्योंकि अगर आपके पास 10-12 पैनल रिपेयरिंग के लिए आएंगे, खास करके Bonding कराने के लिए, तो आप उसके लिए एक बहुत ही अच्छा ट्रेंड वाला बंदे को रख सकते हो सिर्फ और सिर्फ Bonding करने के लिए। लेकिन आपको तो पता ही होगा कि जो खुद का काम अच्छे से करेगा वो दूसरे का काम नहीं करते, चाहे वो जो भी हो जाए। खुद का काम को बहुत ही अच्छे से करते हैं। जब भी बात आती है किसी दूसरे काम को करना या दूसरे लोगों के काम करना, तो वो अच्छे से नहीं करते। ये हकीकत है दोस्तों। मैंने लगभग 2 साल किसी कंपनी में काम करा हूँ, माइक्रोमैक्स में काम करा हूँ, आप लोगों को पता होगा। मैंने हर एक बंदे को देखा हूँ, लगभग उस कंपनी में 800-900 लोगों को मैंने देखा हूँ, बहुत ही अच्छे से ऑब्जर्व करा हूँ कि हर किसी को मैंने देखा हूँ कि वो अपने मर्जी से काम नहीं कर रहा है, यानी कि दबाव के कारण कर रहा है या घर में मतलब नहीं है उसलिए काम करने के लिए आ गया है। तो ये चीज़ मैंने अच्छे से नोटिस किया हूँ और इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जब आप किसी लोगों के लोगों के द्वारा काम करोगे ना, तो वो आप जिस तरीके से चाहते हो ना उस तरीके से काम नहीं कर पाएगा। वो जितने भी अच्छा सा काम करे, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सारे लोग जो ना बहुत ही अच्छे से काम नहीं करते। जैसे कि मैं जितने साल माइक्रोमैक्स कंपनी में काम कर रहा हूँ ना, बहुत ही अच्छे से काम कर रहा हूँ, एक भी ऐसा पॉइंट मैंने मिस नहीं करा हूँ, निजे मतलब खुद अपने द्वारा कोई भी गलती नहीं करा हूँ। अगर मिस्टेक से हो जाए तो उसकी बात अलग है, लेकिन मैं खुद के द्वारा कोई गलती नहीं कर रहा हूँ और कोशिश करता हूँ कि जो काम है ना वो अच्छे से कर पाऊँ। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि जो लोग या जो हमारे टीम लीडर थे वो इस तरीके से काम चाह रहे थे उस तरीके से नहीं हो पा रहा था। चाहे हमारा टेक्निक के वजह से हो रहा है, नहीं तो वो हमें समझना मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि उस लोगों का बात कि वो किस टाइप का काम चाह रहे थे। इसलिए क्या हो रहा था कि हमारा फ़ोन तैयार होने के बाद बहुत सारे फ़ोन ना डिफेक्टिव बाहर आ जा रहा था। तो यही लिए मैं कह रहा हूँ कि, कि बहुत जब भी आप किसी दूसरे के द्वारा काम कराओगे ना तो आपके मन के मुताबिक या आपने मुताबिक काम नहीं हो, हो पाता है, थोड़ा बहुत इधर उधर हो ही जाता है और ये हर एक फील्ड में होते हैं और आपको इसी तरीके से आगे बढ़ना है। अगर आपको लग रहा है कि कोई ऐसा इम्पोर्टेंट कोई काम है ना, वो आप खुद करिए और जो काम आप दूसरे के ज़रिए करवा सकते हो वो आप दूसरे के से करवाए। तो मैं जो बात कर रहा था Bonding मशीन के ऊपर, हमारे पास लगभग हर दिन किसी ना किसी के द्वारा क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप Bonding मशीन क्यों नहीं लेते हो। तो मैं आपको आज के इस वीडियो में जो सारे चीज़ बता ही दिया हूँ, मैं आपको साफ साफ पांच चीज़ें बता देता हूँ कि मैं Bonding मशीन क्यों नहीं ले रहा हूँ। Bonding मशीन को नहीं लेने का जो पहला कारण है दोस्तों कि पैनल का रेट्स। अभी दो साल पहले जो पैनल का रेट था, अभी उससे अकॉर्डिंग बहुत ही ज़्यादा पैनल का रेट जो है कम हो चुका है। मान लीजिए एक 32 इंच पैनल को Bonding कराने के लिए हमें कितना पैसा लगेगा, लगभग पच्चीस सौ तीन हज़ार के रुपये आसपास आ जाएगा। लेकिन उसी पैसे से हमारे को नया पैनल अभी तक मिल जा रहा है, मतलब पैनल का रेट बहुत ही कम हो चुका है। जो पैनल Bonding कराने के बाद जितना दिन तक लाइफ रहता है उससे तीन चार गुना ज़्यादा हमारा नया पैनल का लाइफ रहता है। एक एलजी कंपनी का नया पैनल सात आठ साल तक बहुत ही आराम से चल जाती है, जो कि मैं पर्सनली एलजी पैनल को लगा के देता हूँ, जिन सारे टीवी के अंदर एलजी पैनल फिट हो जाती है। कई जो टीवी होते हैं ना, जैसे कि रियलमी हो गया, रियलमी टीवी के अंदर आप एलजी टीवी फिट नहीं कर सकते हो क्योंकि उसका फ्रेम जो है ना छोटा होता है। खास करके मैं बॉर्डरलेस रियलमी टीवी की बात कर रहा हूँ। पहला कारण तो आपको पता चल गया कि हम पैनल जो है ना उसी रेट में मिल जा रहा है। दूसरा कारण है कि Bonding मशीन को देखभाल करने के लिए हमें मैक्सिमम महीने में पाँच से छः हज़ार अतिरिक्त हमें खर्च करना पड़ेगा सिर्फ देखभाल के लिए। उसका मटेरियल अलग से लेना पड़ेगा, उसका मेंटेनेंस अलग से करना पड़ेगा। और उसके बाद तीसरा जो पॉइंट है ना, Bonding मशीन को लेने के बाद हमें एक अलग रूम की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इस रूम के अंदर हम Bonding मशीन को नहीं रख सकते हैं, क्योंकि Bonding मशीन के अंदर अगर डस्ट वगैरह चले जाएंगे ना तो हमारा Bonding अच्छे से नहीं कर पाते हैं Bonding मशीन के द्वारा। इसलिए हमें चाहिए एक डस्ट प्रूफ रूम, और डस्ट प्रूफ रूम को बनाने के लिए हमें और एक अलग से रूम लेना पड़ेगा, उसका भी किराया देना पड़ेगा, मतलब अलग से दस हज़ार खर्चा हर महीने आएंगे। चौथा पॉइंट मैंने लिया कि टाइम वेस्ट, क्योंकि एक Bonding मशीन के द्वारा किसी भी पैनल को Bonding कराने के लिए हमें ज़्यादा समय की ज़रूरत होती है। जो समय हम रिपेयरिंग के ऊपर देंगे वही उससे ज़्यादा की समय हमें Bonding करने के समय देना होता है। और पांचवा पॉइंट ये है कि कस्टमर्स, क्योंकि हमारे इस इलाके में हम वेस्ट बंगाल मुर्शिदाबाद में रहता हूँ तो यहाँ पे उतना ज़्यादा टीवी का कस्टमर नहीं है और ये हमारा कोई ज़िला का सिटी सेंटर भी नहीं है जहाँ पे बहुत सारे लोग दूर दूर से आएंगे हमारे पास, उसके बाद हम उसको Bonding करके देंगे। तो ये जो पांच कारण है दोस्तों, ये पांच कारण के वजह से मैं पर्सनली डिसाइड कर रहा हूँ कि हमें कभी भी Bonding मशीन हमारे दिमाग में भी नहीं आएंगे, क्योंकि हमने ऐसे माइंडसेट कर लिया हूँ कि हमें तो कभी भी इन फ्यूचर में भी Bonding मशीन नहीं लेना है, हमें कोई दूसरा मशीन लेना है जो कि हमें मदरबोर्ड को या, या किसी दूसरे चीज़ को रिपेयरिंग करने के लिए मदद करेंगे, जैसे कि यू एफ आई बॉक्स, उसका भी कीमत हमारा ज़्यादा होता है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं होता है जितना Bonding मशीन होता है, लेकिन वो भी छोटा सा चीज़ होता है लेकिन काम के लिए बहुत ही ज़्यादा हमें हेल्प करता है। तो इसी के लिए मैं जो Bonding मशीन से दूर ही रहता हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आपको पता चल गया है कि मैं Bonding मशीन क्यों नहीं लेता हूँ। तो अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टीवी रिपेयरिंग का शॉप खोलने के लिए आपके पास बेसिक कौन-कौन से टूल्स होना चाहिए और वो टूल्स आपको कहाँ से मिलेंगे और कितने रुपीज़ में मिलेंगे। क्योंकि अभी जो नया नया इस रिपेयरिंग फील्ड में बहुत सारे लोग आ रहे हैं, हमारे जो इंस्टाग्राम पेज है ना दीप Electronics LAB, उस इंस्टाग्राम पेज पर अभी जो है ना भर भर के लोग जुड़ रहे हैं, क्योंकि एक महीना पहले हमारा इंस्टाग्राम पर फॉलोअर उन्नीस हज़ार था, लेकिन आज के डेट पर हमारा फोर्टी एट थाउजेंड हो चुका है इंस्टाग्राम पर। और बहुत सारे ऐसा नया नया लोग जुड़े हैं हमारे इंस्टाग्राम पर। उसमें क्या हो रहा, हो रहा है कि अभी बहुत सारे लोग L C D L E D T V repairing का काम सीखना चाह रहे हैं। बहुत सारे लोगों को मोबाइल रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं और वो चाह रहे हैं कि हम मोबाइल रिपेयरिंग काम के साथ साथ टीवी रिपेयरिंग भी काम करें, क्योंकि उसके इलाके में कंडीशन ऐसा है कि वहाँ पे मोबाइल का भी काम उतना ज़्यादा नहीं है और टीवी का भी काम इतना ज़्यादा नहीं है, इसलिए वो चाह रहे हैं कि हम मोबाइल के रिपेयरिंग के काम के साथ साथ टीवी का भी काम करें। क्योंकि अभी के ज़माने में एक टीवी का मदरबोर्ड के अंदर जो भी कंपोनेंट्स लगाया जाता है, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन के अंदर ही जैसा या उसी के रिलेटेड सारे कंपोनेंट्स को इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि बेसिक Electronics Components होता है, बेसिक Electronics Components इसके बारे में अगर आपको अच्छे से मालूम है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर कोई भी चीज़ आ जाए आप तुरंत ही उसको रिपेयर कर दोगे। खास करके तो सिर्फ आपको उस चीज़ का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। जैसे कि हमारे L C D L E D T V motherboard का कॉन्सेप्ट यही कि कहाँ पे कितना वोल्टेज जाएंगे। हमारे इस कॉम्बो मदरबोर्ड के अंदर तीन सेक्शन है, power supply section, main controlling section, तीसरा है बैकलाइट सेक्शन। तो ये जो कॉन्सेप्ट होता है ना, ये कॉन्सेप्ट अगर आपने जान लिया किसी भी चीज़ को बहुत ही अच्छे से रिपेयर कर दोगे। जैसे कि हमारे पास इस टाइप का जो A T X power supply होता है, ये A T X power supply repairing करना बच्चों का खेल है, क्योंकि इसके अंदर कंपोनेंट्स जो खराब होती है वो कुछ गिने चुने चीज़ ही खराब होती है और वोल्टेज मेजरमेंट करना भी बहुत ही आसान होती है। उसके साथ साथ हमारे पास और भी बहुत सारे कुछ repairing के लिए आते हैं। सिर्फ आपको उसका, उस चीज़ का कॉन्सेप्ट जानना पड़ेगा कि कॉन्सेप्ट क्या है, कि कैसे ये काम करता है और कौन सा सेक्शन किस काम के लिए इस्तेमाल की जाती है। बाकी तो कंपोनेंट्स मेजरमेंट करना, कंपोनेंट्स को ढूंढना कि कौन, कौन सा कंपोनेंट्स ख़राब है, ये तो बहुत ही बच्चों का खेल है। अगर आपको नहीं पता है कि कंपोनेंट्स को कैसे मेजरमेंट किया जाता है, कौन सा कंपोनेंट्स किस कैटेगरी में आता है, बेसिक कंपोनेंट्स कौन सा है, तो आप इसके ऊपर पढ़ाई या इसके ऊपर रिसर्च करना शुरू करें। इसके जानने के लिए आपको ज़्यादा दिन समय नहीं लगेगा। आप एक महीने के अंदर जितने भी बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स होता है उसके बारे में बहुत ही अच्छे से जान लोगे। हम अपने फॉलोअर्स के लिए एक बेसिक कंपोनेंट्स के ऊपर एक बुक बना रहा हूँ जो कि फिजिकल बुक होगा, कोई ई बुक नहीं होगा। तो वो बहुत ही जल्द आपके सामने लेकर आएंगे। आप इंडिया में कहीं पे हो, जम्मू कश्मीर हो, तेलंगाना हो, सभी जगह से आप जो है इस बुक को ऑर्डर कर पाओगे और उसका फिजिकल बुक जो आप पढ़ते हो ना किताब, वो किताब आपको मिलेंगे। तो उसके लिए आपको थोड़ी दिन और वेट करना पड़ेगा। हम खास करके जनवरी नहीं तो फरवरी में आपके लिए बुक लॉन्च करेंगे। उसके अंदर हमने भर भर के सारे repairing के लिए जितने भी नॉलेज की ज़रूरत होती है, बेसिक कंपोनेंट्स को पहचान करने के लिए सारे जानकारी हमने दिया हूँ और मैं पर्सनली उस बुक को राइट कर रहा हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वाली वीडियो बहुत ही पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है नीचे कमेंट करके बताइएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई बहुत ही जल्द किया जाएगा। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए ऑल the best.